नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। मैं हूं नीरज और चलिए आज आपको अपडेट करने जा रहे हैं वो इंटरमीडिएट से रिलेटेड। बहुत लोग परेशान थे कि इंटरमीडिएट का एडमिशन होगा नहीं होगा, लेकिन आपका फाइनली एडमिशन के लिए निकाल दिया गया नोटिफिकेशन। तो बीए, बीए, माफ करें, इंटर के लिए साइंस, Commerce, Arts तीनों के लिए ये जो है आपका admission boys section, girls section दोनों के लिए निकल चुका है। क्या है अपडेट, पूरा अपडेट बताने जा रहा हूँ, कहाँ से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, कैसे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, पूरा प्रोसीडियर बताने जा रहा हूँ। आप अंत तक वीडियो पे बने रहेंगे। जो मेरे चैनल पर पहली बार आए लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें, बगल के बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हर तरह का अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। नीचे डिस्क्रिप्शन में WhatsApp का भी लिंक दिया हुआ है, आप उस पर जुड़ सकते हैं ताकि मारवाड़ी कॉलेज से रिलेटेड या फिर रांची यूनिवर्सिटी से रिलेटेड या उससे पार भी जो भी अपडेट होता है वो तुरंत उस पर आ जाती है। तो चलिए मैं बात करूं कि Arts, Commerce और साइंस के जो स्टूडेंट हैं, Marwari college ranchi की बात करें तो इसमें दो अलग अलग सेपरेट सेक्शन है। तो बॉयज के लिए अलग है, गर्ल्स के लिए अलग है। बॉयज के लिए बॉयज सेक्शन में है, गर्ल्स के लिए गर्ल्स सेक्शन में है। तो इसके लिए जो है 11 में जो है यहाँ पर तीन तरह का साइंस, Arts, Commerce तीनों प्रोवाइड है, दो सेक्शन है। इसका जो है डेट निकाल दिया गया है, डेट निकाल दिया गया है। लास्ट डेट कब दिया गया है फॉर्म फिलअप का, वो 13 सितंबर दिया गया है, 13 सितंबर 2024 दिया गया है। लेकिन इसमें एक नोट दिया गया है, the provisional admission will be subject to be outcome of the related case pending of the honourable high court Jharkhand as per RU office memo को वो नंबर आपका डाल दिया गया। मतलब कि आपका जो एडमिशन, जो प्रोविजनल एडमिशन तभी होगा जब उसका आउटकम निकल जाएगा रिलेटेड। लेकिन आप फॉर्म भर दीजिए, आपका एडमिशन हो जाएगा, वैसा कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अब अगर आपका फॉर्म निकल चुका है तो एडमिशन कंफर्म हो जाएगा। तो वो जो है फॉर्म फिलअप कैसे करना है, तो वो आपको क्या करना है, मारवाड़ी, मारवाड़ी कॉलेज रांची का जो है इंटरमीडिएट सेक्शन का अलग वेबसाइट है, कहाँ से देख सकते हैं, चलिए वो आप ये स्क्रीन शेयर से आप देखिए। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि पहले आपको सर्च करना है Marwari college ranchi। जैसे ही हम Marwari college ranchi सर्च करते हैं, चलिए देखिए मैं सर्च कर लेता हूँ। जैसे ही Marwari college ranchi आप सर्च करते हैं, देखिए ये मारवाड़ी कॉलेज का आपका खुल रहा है लिंक। आपको थोड़ा सा नीचे करना है, इसमें नहीं जाना है, इसमें नहीं जाना है, इसमें आपको नीचे थोड़ा सा करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है Marwari college ranchi intermediate section, आपको इसमें क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं ये आपका इंटरमीडिएट सेक्शन का फॉर्म खुल जाता है। तो ये इंटरमीडिएट सेक्शन का आपका खुल गया। तो इसमें आपका देखिए सबसे ऊपर में ही लिखा हुआ है apply form I A I S C I com लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पर आपका इस तरह का ऑप्शन खुलता है। तो इसमें ऑप्शन जो दिया गया है तो इस तरह से आप देखिए यहाँ पर सबसे पहले बात इंटरमीडिएट ओपन जो है इसका यहाँ पे आपको प्रोस्पेक्टस दिया गया है, जो आपका आ, जो तेरह तारीख तक फॉर्म भरना है उसका प्रोस्पेक्टस यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पर ऑप्शन है आपका, देखिए कटअप ये 2023 का दिया गया है, तो इसके बेसिस पे नहीं जाइएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए फिल एडमिशन फॉर्म ऑनलाइन आपका ऑप्शन यहाँ लिखा गया है। तो इसमें आपको फिर यहाँ पे एप्लीकेशन बिगिन तीन, तीन सितंबर से आपका स्टार्ट है। तो आपको क्या करना है, आपको इस पर क्लिक करके आपको क्या करना है, अप्लाई नाउ का ऑप्शन में जाना है। तो पहले देखिए नीचे जैसे है स्टेप क्या क्या है, रजिस्ट्रेशन करना होगा पहले आपको, रजिस्ट्रेशन जैसे हो जाएगा फिर आपको अपलोड करना होगा, आपको फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करना होगा। जैसे फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करेंगे उसके बाद में आपको एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट करना होगा, एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट करेंगे उसके बाद में एप्लीकेशन सबमिट होगा, सबमिट होगा उसके बाद में आप उसको प्रिंट आउट करा दीजिएगा। आप प्रिंट आउट करा के ऑनलाइन फॉर्म करके निकाल करके रख लेना है, लेकिन आपको verify all detail and submit the form, submit अच्छे से करना है, नहीं तो फिर आपको वो चेंजेस नहीं होंगी। तो पेमेंट जो आप करेंगे, पेमेंट के लिए आप देख लीजिए पेमेंट का जो आपका ऑप्शन दिया गया है, तो पेमेंट जो ऑप्शन रहेगा, तो यहाँ पर देखिए नीचे जैसे ही आप आते हैं यहाँ पर यहाँ अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन है, अप्लाई ऑनलाइन में जाना है। जैसे ही आप अप्लाई ऑनलाइन में जाते हैं तो ये आपको इस तरह का ऑप्शन खुलेगा। तो यहाँ ऑप्शन दिया गया पहले तो रजिस्टर योर सेल्फ, उसके बाद डॉक्यूमेंट अपलोड करें, फिर आपको आपका पे, फ़ी पेमेंट करेंगे, एप्लीकेशन फिर आपका सबमिट करेंगे, रिव्यू करके उसके बाद डाउनलोड रिसिप्ट करेंगे। यहाँ पर आपको देखिए पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा, तो रजिस्ट्रेशन में जाएंगे, रजिस्ट्रेशन में जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये ऑप्शन खुलेगा। यहाँ पर अपना full name, date of birth, आपका जो जिसमें आपको करना है साइंस Commerce Arts वो ले लेना है। उसके बाद में आपका email ID, mobile number, create password, आपका पासवर्ड जो है पासवर्ड आप क्रिएट रखिएगा, उसको याद रखिएगा अच्छे से। जैसे आप उसमें जाते हैं उसके बाद में फिर आपको क्या करना है कि आपको लॉगिन करना है। तो लॉगिन करना होगा तो उसके लिए जो है यहाँ पे लॉगिन का सेक्शन दिया गया है, तो लॉगिन यहाँ पे है। यहाँ पर आपको ईमेल आईडी डालना पड़ेगा। ईमेल आईडी जैसे डालेंगे उसके बाद में यहाँ पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड डालेंगे जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया था। लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद में आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, तो आपको फोटो और सिग्नेचर दोनों अपलोड करना है। फिर पेमेंट करना है, फ़ी पेमेंट करेंगे, उसके बाद में आपका सबमिट एप्लीकेशन करेंगे, उसके बाद रिसिप्ट को डाउनलोड करके आप रख लेंगे। बस यही प्रोसेस है, इस प्रोसेस को कर लीजिए। उसके बाद में आपका जो एडमिशन होगा ये मेरिट लिस्ट, मेरिट बेसिस पे होगा। और मेरिट बेसिस पे जो होगा आपका, आ, उसका बात करें तो मेरिट बेसिस में जो भी आपका मार्क्सेस होगा टेंथ में उसी के बेसिस पे होगा। तो जितना भी जल्दी हो सकता है उतना जल्दी फॉर्म को आप फिलअप कर लीजिए, और जो भी आपका आगे का अपडेट होगा मैं अपडेट करता रहूँगा। बने रहेंगे NKP Production के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।